गुद बॉर्निंग स्टुडेंट्स, हाव आ यू, I hope you will be fine, बेटा हम आपके अमराई बुक में पेज नम्मर करेंगे 2626, 2424 और 2525 में आप से सुन चुकी हूँ, अब हम करेंगे 2626, इसमें देखें पहले लिखा हुए, आमान, आमान, चमान, चमान, बाटन, बाटन, हावन, ह भावन, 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 उसके बाद हम करेंगे अगर, अगर, नगर, नगर, डगर, डगर, शहर, शहर, नहर, नहर, ठीके बटना, नेक्स्ट आए, नारम, उसके बाद, गरम, कसाम, कलम, जनाम, चटक, चटक, मटक, अटक, लटक, भटक, उसके बाद है पेटा टेहल, चेहल, पहल, बगल, सरन, रबड, पकड, अकड, जकड, जगड, भारत, जगत, रजत, भारत, भगत, चरन, शरन, करन, इदे कोई अनया हैं बोलते हैं इसको अनया, रियोत न, लगन, न, अन, फरक रखा, गरो वेटा समझो, भारन, हरन, गपट, जपट, डपट, रपट, लपट, अगन, लगन, पटक, रबड, कड़क, उचल, उलट, उत्तर, उपर, उसर, उसर, देखिए ये आ है, आ, आपको आते हैं न, आ, इसे बलेंगे, आहट, आदर, आपस, ये क्या है, छोटा ओ बोलते हैं ने, इसको, छोटा ओ, तो हम इसको, ओ, ओ, सिखाया था न, मैडम ने, आपको, ओ, जल, ओ, शद, ठीक है बटा, सबको अच्छी तरह ये बात समझ आगी होगी, कि मैडम ने आज सिखाया हैं बटा, आपको तीन अक्षरों के, जो, इसलिए मैडम बार बार कहते हैं, पेज नमबर 15 को पढ़ो, मैं फिरे बिटा, ओ, जो को बहुत बुड़ा मुझ खुलता है, ओ, इस पर दो मात रहाते हैं, इसे भोलेंगे, ओ, शद, ठीक है, सबी बच्चे, पेज नमबर 2626, यहां से शुरू करना है बिटा, आपने 2424 से, मैडम आपको ये पिक्चर दिखा के पुछेंगी, ये क्या है, ठीक है, क्या है ये, भवन, ये क्या है, सडक, ये क्या है, नहर, ये क्या है, मगर, ये तो हमारा सिंपल सा, उसके बाद पिक्चर में ये है, भगत, ये मैडम ने आपको नोटबुक में भी करे, भजम, गजमत, भगत, ये क्या है, पलक, पजमल, जमक, पलक, उसके बाद कम इसके साथ साथ हमने ये तीन अक्षर के जोड़ किया है उसके बाद आज हमने पेज नंबर अब नया किया है 2626 जिसमें भी तीन अक्षरों के जोड़ी है इसे आप ध्यान से बोलो अटक अटक ऐसे बोलो बगल कोई बचे ऐसे नहीं बोलेगा बैगल है बैगल रोग हो जाता आप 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 मोस्ली बचे ऐसे बोलते हो इसके बाद जो हम आपकी नोट बुक में काम करेंगे उसमें आप इस तरह शूत लेक लिखवा ले ना और वान टू थ्री फॉर फाइव सिक्स सेवन 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 14 लेंस लगवा ले ना और मैम आपको बोलेंगी और आप इस पर लिखते जाना ठीक है बेटा मैम आपको शूत लेक बोलेंगी तीनक श्रों के जोड की आप सब इसको करना ठीक है अच्छी तरह प्रेक्टिस करना सभी बच्चे जैसे मैम बोलेंगी नहीं क बेटा जैसे मैं आपने बोला रजत फिर आपने रजत लिखा भावन फिर भावन लिखा मागर मगर लिखा कपट कपट लिखा पलक पलक लिखा उचल उचल लिखा लहर लहर लिखा गरम गरम लिखा ठीक है बेटा इस परकार आपने ये पेश्यार करवाना है जिसमें कि आपका शूतलिक बना होगा और आपने इस तरह लाइने लगवानी है मैं हम आपको बोलेंगी आपने तीन अक्षों के जोट लिखने है चलिए बिटा, बाई बाई, have a nice day